आधार पैन लिंक वाले व्यक्तियों के लिए बड़ी खुशखबरी। सरकार ने सभी पैन आधार लिंक व्यक्तियों के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी का ऐलान कर दिया है, जो आपको जानना बहुत ही ज़रूरी है। चाहे वह महिला हो या पुरुष, दोनों के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी है। आपको तो पता है कि हाल ही में आधार लिंक पैन की योजना चल रही है, जिसके लिए कई फायदे भी बताए गए हैं। सरकार ने सभी को दिया है, तो ऐसे में आधार लिंक पैन वाले व्यक्ति जान ले फायदे और जो नहीं करवाए वह भी करवा ले। तो चलिए दोस्तों, आज हम इस लेख की मदद से आपको पूरी जानकारी देंगे। नीचे लिखे लेख को ध्यान पूर्वक अवश्य पढ़े। आधार पैन लिंक। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं आधार से लिंक pan card के बारे में। तो ऐसे में आपको तो पता ही है कि इस समय aadhar card को pan card से लिंक किया जा रहा है, जो यह योजना बड़ी तेजी से चल रही है, जो कि सरकार इसके लिए बहुत ज़्यादा जोर दे रही है, इसलिए कि आपको कहीं दिक्कत ना हो, आप कहीं परेशानी भी ना हो। हम आपको पूरी जानकारी देंगे इसके क्या फ़ायदे हैं, जो सरकार ने इसके लिए सभी के लिए बड़ी खुशखबरी दी है, हम उसके बारे में पूरी जानकारी देंगे। दोस्तों, आज मैं आपको बता दूं, pan card aadhar card से इसलिए लिंक किया जा रहा है। pan card को aadhar card से जोड़ने से इनकम टैक्स को सभी ट्रांजैक्शन का ऑडिट रोल मिलता है। pan card को aadhar card से लिंक करने के बाद आईटीआर फाइल करना आसान हो जाता है। मतलब कि जैसे कि अगर आप कोई भी काम करते हैं तो आपको पूरी जानकारी aadhar card के द्वारा भी मिल सकती है। अगर aadhar card नहीं है तो आपको pan card के द्वारा आपके सारे कार्यों के जानकारी मिल जाएगी। लिंकिंग के बाद रसीद जमा करने या फिर ई सिग्नेचर की ज़रूरत नहीं होगी। जैसा कि अगर आप कहीं भी सिग्नेचर करते हैं या नहीं भी किए हैं तो आपको कहीं भी सिग्नेचर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि आपका aadhar card में आपका फिंगर लगा है। सबसे बड़ी बात तो यह कि आधार लिंकिंग के बाद ट्रांजैक्शन को ट्रैक करना सबसे ज़्यादा आसान हो जाएगा। आप कहीं भी अगर ट्रांजैक्शन पैसा का लेन देन करते हैं तो आपके लेन देन में कोई दिक्कत या गड़बड़ी होती है तो आसानी से ट्रैक करके उसको पता किया जा सकता है, जिसके लिए सरकार यह बताया है कि इससे सभी व्यक्तियों को काफ़ी फायदा होगा। इसमें किसी भी तरह की कोई दिक्कत नहीं होगी। इसमें किसी भी तरह की कोई दिक्कत नहीं होगी। तो ज़रूर से ज़रूर आप aadhar card को pan card से लिंक करवा लें। अपने रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर से पाँच छः सात छः सात आठ या छप्पन हज़ार एक सौ इकसठ पर एसएमएस भेजना होगा। इसका फॉर्मेट है उडपान स्पेस बारह नंबरों का aadhar card स्पेस दस डिजिट पैन, फिर इसे पाँच छः सात छः सात आठ या छप्पन हज़ार एक सौ इकसठ पर भेज दें।